Hello friends, welcome to crazy GK trick. और हमारी हरियाणा GK की इस सीरीज़ में हमने हरियाणा का सामान्य परिचय डिटेल में डिस्कस किया था। आज का हमारा टॉपिक रहेगा हरियाणा का गठन या फिर Formation of Haryana. यदि आपने प्रीवियस वीडियो मेरा नहीं देखा है तो आप प्लेलिस्ट में जाकर के देख सकते हैं। इसके अलावा जो भी हमारे ये वीडियो लेक्चर आएंगे वो आपके हरियाणा के जितने भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स होते हैं सभी एग्जाम्स के लिए काफ़ी ज़्यादा बेनिफिशियल होने वाले हैं। तो आगे चलने से पहले मैं आपको थोड़ा सा अपडेट दे दूँ, यदि आपको इस टॉपिक की पीडीएफ चाहिए तो आप हमारे Crazy Gktrick के एप्लीकेशन से पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हैं। इसके अलावा एप्लीकेशन पर आपको डिफरेंट टाइप के कोर्सेज भी मिल जाएंगे, तो उन कोर्सेज को आप एप्लीकेशन से अवेल कर सकते हैं। तो चलिए आज का हमारा टॉपिक रहेगा हरियाणा का गठन या फिर Formation of Haryana, और chandigarh के बारे में भी हम यहाँ पर डिस्कस करेंगे। तो पहले हम इसकी पूरी थ्योरी डिस्कस करेंगे और थ्योरी के बाद लास्ट में एक हमारा महत्वपूर्ण एमसीक्यूज का सेक्शन रहने वाला है। तो चलिए शुरू करते हैं। पहले हम थोड़ा हिस्ट्री से इसको पूरा समझेंगे, है ना। तो देखिए 1803 में ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी और मराठों के बीच एक संधि हुई थी, सुरजी अंजन की संधि, जिसमें मराठों ने हरियाणा को ईस्ट इंडिया कंपनी को सौंप दिया था। तो जो आप अभी हरियाणा देखते हैं ये पहले किसके पास था? मराठों के पास था, है ना, मराठों के क्षेत्र में आता था। और 1803 में हरियाणा वाले क्षेत्र को मराठों ने ईस्ट इंडिया कंपनी को सौंप दिया था। तो ये एक इंपॉर्टेंट फैक्ट है, आपको याद रखना है। अंग्रेजों ने आगे चलकर इसे उत्तर पश्चिमी सीमा क्षेत्र या फिर नॉर्थ वेस्टर्न प्रोविंस में जोड़ दिया था या फिर उसमें ऐड कर दिया था, है ना। तो जो हरियाणा वाला क्षेत्र था इन्होंने आगे चल करके क्या किया था, जो वर्तमान में आप यूपी देखते हैं तो उसमें हरियाणा वाले क्षेत्र को मिला दिया था। आगे बात करते हैं तो अठारह सौ सत्तावन की क्रांति की शुरुआत अंबाला से होने वाली थी, परंतु श्याम सिंह नामक एक व्यक्ति की गद्दारी के चलते अठारह सौ सत्तावन की क्रांति की शुरुआत मेरठ से हुई। तो दोस्तों जैसा कि हम पढ़ते हैं कि अठारह सौ सत्तावन की क्रांति कहाँ से शुरू हुई थी, मेरठ से हुई थी या फिर मेरठ छावनी से शुरू हुई थी। लेकिन सही मायने में देखा जाए तो अठारह सौ सत्तावन की क्रांति बहुत पहले ही शुरू हो जाती, कहाँ से? अंबाला से। लेकिन कुछ गद्दारों के चलते अंबाला से इसकी शुरुआत नहीं हो पाई और आगे चल करके ये मेरठ से स्टार्ट हुई, है ना। एक व्यक्ति थे श्याम सिंह नाम के व्यक्ति, इन्होंने मुखबरी कर दी थी अंग्रेजों को, जिसके चलते अंग्रेजों ने जो क्रांति का बिगुल बजने वाला था उसको पहले ही दबा दिया। अठारह सौ अंठावन में हरियाणा को उत्तर प्रदेश से अलग करके पंजाब में जोड़ दिया, है ना। तो देखिए अभी हमने डिस्कस किया था कि इसे उत्तर प्रदेश वाले क्षेत्र में या फिर उत्तर पश्चिमी क्षेत्र में मिला दिया था, लेकिन आगे चलकर क्या किया, वापस से इसको पंजाब वाले रीजन में मिला दिया। देखिए पंजाब वाले रीजन में मिलाने का कारण ये था, जब अठारह सौ सत्तावन की क्रांति स्टार्ट हुई थी, है ना, तो इसमें पंजाब से बहुत ज़्यादा लोगों ने भाग नहीं लिया था। क्यों नहीं लिया था, उसका रीज़न था कि जो पंजाब की जो भी रियासत थे, यहाँ के राजा महाराजा थे, तो वो अंग्रेज़ों के पाले में थे और यहाँ से बहुत ज़्यादा क्रांति का बिगुल नहीं बजा था। जबकि हरियाणा वाले क्षेत्र से और यूपी वाले क्षेत्र से क्रांति का बिगुल बजा था। तो अंग्रेज ये चाहते थे कि कोई भी दो क्षेत्र साथ में ना रहें जहाँ पर क्रांतिकारी हैं, इसलिए उन्होंने हरियाणा को अलग करके पंजाब में जोड़ दिया। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में शहीद होने वाले जो पहले शहीद थे वो कौन थे? मंगल पांडे थे। तो ये भी एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है हिस्ट्री का, आपको पता ही होगा।
दोस्तों लेक्चर को आगे डिस्कस करने से पहले आपको अपडेट दे दूं, Crazy Gktrick आपके लिए ला रहा है लाइव क्लासेस का प्रोग्राम। इसके लिए आपको रूट एप्लीकेशन डाउनलोड करना होगा प्ले स्टोर से। इसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। देखिए दोस्तों, रूट एप्लीकेशन पर सब्जेक्ट वाइज अलग अलग कोर्स आप पढ़ सकते हैं। जैसे ज्योग्राफी मैं वहाँ पर पढ़ा रहा हूँ ऑलरेडी, रूट एप्लीकेशन पर मुझसे ज्योग्राफी पढ़ सकते हैं। इसके अलावा पॉलिटी का कोर्स वहाँ पर स्टार्ट होने वाला है। इसके अलावा मैथ्स भी आप वहाँ पर पढ़ सकते हैं। इसके अलावा धीरे धीरे अलग अलग टाइम पर अलग अलग सब्जेक्ट के कोर्स वहाँ पर लॉन्च हो रहे हैं, तो आप एक बार रूट एप्लीकेशन को विजिट ज़रूर करें। इसके अलावा रूट एप्लीकेशन जब आप डाउनलोड करेंगे, इसको ओपन करेंगे, तो यहाँ पर आपको थ्री डॉट देखने को मिलेंगे। यहाँ पर स्टडी मटेरियल वाले फोल्डर में आपको डेली करंट अफेयर का वीडियो बिल्कुल फ्री में अवेलेबल हो जाएगा। इसके अलावा इसकी पीडीएफ भी आपको फ्री में अवेलेबल हो जाएगी। और फ्री टेस्ट वाले यहाँ पर फोल्डर में आपको क्विज के फॉर्म में ये डेली करंट अफेयर का क्विज बिल्कुल फ्री में देने को मिल जाएगा। तो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, एक बार आप एप्लीकेशन को डाउनलोड करें और विजिट जरूर करें। चलिए आगे डिस्कस करते हैं। 1925 में मुस्लिम लीग की बैठक में एक सदस्य पीरजादा हुसैन ने पहली बार हरियाणा को पंजाब से अलग करने की बात की थी। ठीक है, तो ये पॉइंट आपको याद रखना है। 1825 में मुस्लिम लीग की बैठक हो रही थी, उसमें एक सदस्य थे पीरजादा मोहम्मद हुसैन, तो इन्होंने पहली बार बात की कि हरियाणा को पंजाब से अलग होनी चाहिए। इसके बाद 1928 में एक सर्वदलीय बैठक हुई है ना। सर्वदलीय बैठक का मतलब है सभी दलों की एक बैठक हुई थी, है ना, मुस्लिम लीग, इसके अलावा कांग्रेस, जितनी भी उस टाइम पे दल थे, तो इसकी बैठक हुई। इसके बाद हरियाणा को पंजाब से अलग करने की बात कही गई उस बैठक में। बहुत से लोगों ने इसका समर्थन भी किया था। ठीक है, तो 1928 में भी एक बैठक हुई थी, तो इस बैठक में भी क्या कहा गया था, हरियाणा को पंजाब से अलग करने की बात की गई थी। हिंदू महासभा, आर्य समाज और जनसंघ पार्टी, इन सभी पार्टियों ने इस बात का समर्थन नहीं किया था। तो ये पॉइंट भी आपको याद रखना है। बहुत सारी पार्टियों ने तो हामी भरी थी, लेकिन हिंदू महासभा, आर्य समाज और जनसंघ पार्टी, इन पार्टियों ने मना कर दिया था, है ना, कि हरियाणा को पंजाब से अलग नहीं करना चाहिए। 1931 में सेकंड जो राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस थी या फिर द्वितीय गोलमेज सम्मेलन हुआ था लंदन में, तो यहाँ पर भी हरियाणा को अलग करने की बात की गई थी। तो ये सारे पॉइंट हैं कि कब कब हरियाणा को पंजाब से अलग करने की बात कही, तो आपको दिमाग में रखने हैं। 1932 में राष्ट्रवादी नेता थे, है ना, देशबंधु गुप्ता, तो इन्होंने भी हरियाणा को पंजाब से अलग करने की बात की गई थी। तो ये अलग अलग समय में अलग अलग लोगों के द्वारा हरियाणा को पंजाब से अलग करने की बात कही है, तो एग्जाम में पूछ लिए जाते हैं क्वेश्चन, आपको याद रखने हैं। तो 1948 में मास्टर तारा सिंह जी ने अपने पत्र अजीत के द्वारा सिख राज्य बनाने की मांग की। ठीक है, तो मास्टर तारा सिंह थे, आज़ादी के बाद 1948 में उन्होंने अपने पत्र अजीत के द्वारा एक अलग सिख राज्य बनाने की मांग की थी। फिर आगे चलकर 1 अक्टूबर उन्नीस सौ उनचास में भीम सिंह सच्चर जो तत्कालीन मुख्यमंत्री भी थे, ठीक है, तो इन्होंने ये अपना एक फॉर्मूला दिया जिसे सच्चर फॉर्मूला के नाम से जाना जाता है। तो इन्होंने क्या कहा था कि हम, ठीक है, दो क्षेत्र बना लेते हैं, राज्य एक ही रहेगा लेकिन क्षेत्र दो बना देते हैं, एक रहेगा पंजाबी क्षेत्र और एक रहेगा हिंदी क्षेत्र। नॉर्मली जो अम्बाला क्षेत्र है, अम्बाला से नीचे का जो हरियाणवी जहाँ हिंदी बोली जाती है, ठीक है, तो वो रहेगा हिंदी भाषी क्षेत्र, ऊपर वाला रहेगा पंजाबी क्षेत्र। तो इस प्रकार से इन्होंने ये फॉर्मूला दिया था। फिर आगे चलकर उन्नीस सौ तिरपन में फजल अली आयोग की स्थापना हुई थी, आपको भी पता होगा, है ना, राज्य पुनर्गठन आयोग के नाम से भी जिसको जाना जाता है। इसमें टोटल तीन सदस्य थे, फजल अली अध्यक्ष थे, ठीक है। तो ये पूरे देश में उस समय दौरा कर रहे थे और उस समय ये हरियाणा में भी आए और हरियाणा के जब उन्होंने हरियाणा में आए और हरियाणा के लोगों से ये मिले तो उन्होंने ओवरऑल देखा कि लोगों का जो मत था ये था, वो चाहते थे चाहे तो आप अलग राज्य भी बना दें, चाहे तो इसमें जो क्षेत्रीय फॉर्मूला है ना कि हिंदी भाषी अलग पंजाबी भाषी अलग, तो वो क्षेत्रीय फॉर्मूला से भी खुश थे। तो यही बात इसमें लिखी गई है। फजल अली आयोग का पूरे राज्य में दौरा किया, ठीक है। इसके अलावा हरियाणा भी ये आए और लोगों से बात की और लोगों ने क्या बोला, चाहे तो अलग राज्य बना दो और चाहे तो क्षेत्रीय फॉर्मूला लगा दो। फिर आगे चल के जब इसने अपनी रिपोर्ट सौंपी तो उन्नीस सौ छप्पन में रिपोर्ट के बाद पूरे देश भर में चौदह राज्य बनाए गए और छह केंद्र शासित प्रदेश बनाए गए और इसी रिपोर्ट के आधार पर पंजाब और हरियाणा में क्षेत्रीय फॉर्मूला लगाया गया। तो एक पंजाबी क्षेत्र बनाया गया और एक हिंदी क्षेत्र बनाया गया। तो इस प्रकार से उन्नीस सौ छप्पन में ये वही क्षेत्रीय फार्मूला पंजाब वाले रीजन में लगाया गया था। उन्नीस सौ छप्पन में मुख्यमंत्री प्रताप सिंह कैरो भी नहीं चाहते थे कि हरियाणा अलग हो, ठीक है। तो देखिए जब उन्नीस सौ छप्पन में चौदह राज्य और छह केंद्र शासित प्रदेश बनाए गए तो उस समय जो तत्कालीन मुख्यमंत्री थे, ठीक है, तो वो भी नहीं चाहते थे कि हरियाणा पंजाब से अलग हो। आगे चल के 1960 में एक फतेह सिंह नाम के व्यक्ति थे जो कि धार्मिक और राजनीतिक नेता थे, तो इन्होंने हरियाणा को अलग करने के लिए अनशन शुरू कर दिया। इसके बाद मास्टर तारा सिंह नाम के एक व्यक्ति थे, है ना, आप इमेज में भी देख पा रहे होंगे, तो इन्होंने भी ये अनशन शुरू कर दिया और 48 दिन का अनशन करने के बाद इन्होंने अपना अनशन तोड़ दिया। इसके बाद 1965 में फिर से संत फतेह सिंह ने सिख राज्य की मांग की और 15 दिन के भीतर आत्मदाह करने की धमकी दी, ठीक है। तो ये एक कहानी के तौर पर आपको याद रखना है। लेकिन उन्नीस सौ पैंसठ में पाकिस्तान से जंग छिड़ गई और फतेह सिंह ने अपनी बात वापस ले ली और युद्ध के बाद पुनः फतेह सिंह ने अपनी बात उठाई। तो देखिए नॉर्मली संत फतेह सिंह ने अभी अपने चर्चा की कि उन्नीस सौ पैंसठ में आमरण अनशन में बैठ गए थे और आत्मदाह करने की धमकी दी थी, लेकिन उन्नीस सौ पैंसठ में भारत और पाकिस्तान का युद्ध छिड़ गया। तो उस समय जो प्रधानमंत्री थे लाल बहादुर शास्त्री, उन्होंने कहा पहले हमें युद्ध को निपटा लेने दो, उसके बाद हम आपकी बात सुनेंगे। तो उस समय फतेह सिंह ने अपनी बात वापस ले ली, लेकिन पुनः युद्ध खत्म होने के बाद उन्होंने अपनी बात वापस से उठाई। तो उसके बाद सरदार हुकुम सिंह एक समिति बनाई गई। सितंबर 1965 में सरदार हुकुम सिंह की अध्यक्षता में एक हुकुम सिंह समिति का गठन किया गया। इनकी सिफारिश पर एक सीमा आयोग का गठन किया गया। तो ये आपको समिति का नाम याद रखना है। हुकुम सिंह की सिफारिशों के आधार पर सरकार ने सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश श्री जेसी शाह की अध्यक्षता में पंजाब पुनर्गठन सीमा आयोग का गठन किया। तो जेसी शाह जो उस टाइम न्यायाधीश थे सर्वोच्च न्यायालय के, तो उनकी अध्यक्षता में पंजाब पुनर्गठन सीमा आयोग की का गठन किया गया। और इस आयोग के अन्य सदस्य कौन कौन थे? एक थे एस दत्त और एक थे एम एम फिलिप। तो ये आपको तीनों सदस्य और के नाम याद रखने हैं। फिर पंजाब पुनर्गठन विधेयक आया। 18 सितंबर 1966 को शाह आयोग की सिफारिशों के अनुसार भारत सरकार ने पंजाब पुनर्गठन विधेयक पारित कर दिया। ठीक है, तो जो ये शाह आयोग बना था इसने अपनी रिपोर्ट दी और रिपोर्ट के बाद भारत सरकार ने 18 सितंबर उन्नीस को शाह आयोग की सिफारिशों को मानते हुए, ठीक है, पंजाब पुनर्गठन विधेयक पारित किया। और 1 नवंबर उन्नीस को हरियाणा भारत का सत्रहवां राज्य बना अठारहवें संविधान संशोधन के तहत। ठीक है, तो ये था हमारा हरियाणा का पूरा गठन कैसे हुआ। ठीक है, तो आपको पता ही होगा एक नवंबर उन्नीस सौ छियासठ को हरियाणा का गठन हुआ था। हरियाणा पंजाब से अलग होकर पैंतीस दशमलव एक आठ प्रतिशत क्षेत्रफल लेकर अलग हुआ। ठीक है, और पंजाब के पास कितना रहा, चौंसठ दशमलव आठ दो। तो ये आपको क्षेत्रफल का परसेंटेज भी याद रखना है। हरियाणा के गठन के समय जिलों की संख्या सात थी, तो ये भी आपको पता ही होगा। पहले जो हमारे हरियाणा के मुख्यमंत्री थे वो कौन थे, भगवत दयाल शर्मा। इसके अलावा जो पहले राज्यपाल थे वो थे धर्मवीर भारती। तो ये भी आपको पॉइंट याद रखना है। चलिए अब हम थोड़ा सा chandigarh के बारे में चर्चा कर लेते हैं, जो कि उन्नीस सौ छियासठ में ही, ठीक है, यूनियन टेरिटरी भी घोषित की गई थी। इसके अलावा संयुक्त रूप से पंजाब और हरियाणा की कैपिटल भी घोषित की गई थी। तो इसका जो क्षेत्रफल है वो एक सौ चौदह वर्ग किलोमीटर है। जनसंख्या की बात करें तो दस दशमलव पाँच पाँच लाख है। नामकरण की बात करें तो चंडी माता के मंदिर के नाम पर ही इसका नाम chandigarh पड़ा है। तो ये कुछ सामान्य से फैक्ट हैं, आपको थोड़ा दिमाग में रखने हैं। इसके अलावा इसको ब्यूटीफुल सिटी भी कहा जाता है, नेहरू के सपनों का शहर भी कहा जाता है। ठीक है, तो नेहरू ने chandigarh की स्थापना के लिए एक प्रॉपर तरीके से इसकी स्थापना के लिए अभी हम आगे चर्चा करेंगे कि पहले अमेरिकन, अमेरिका के एक वास्तुकार को बुलाया था, अमेरिका के बाद एक फ्रांस के ली कार्बूजियर को भी बुलाया था। तो ये सारी चीजें हम चर्चा करेंगे। तो इसे नेहरू के सपनों का शहर भी कहा जाता है। इसके अलावा यह ट्राई, ट्राई सिटी में भी शामिल है। ट्राई सिटी में कौन कौन से आते हैं, पंचकुला, मोहाली, chandigarh. आप मैप में भी देख सकते हैं ना, एक सिटी से आप दूसरी सिटी कब पहुंच जाते हैं आपको पता नहीं चलता। तो ट्राई सिटी में भी chandigarh शामिल है। अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर शहरी योजनाबद्ध और वास्तु स्थापत्य के लिए प्रसिद्ध यह शहर आधुनिक यह शहर आधुनिक भारत का प्रथम योजनाबद्ध शहर है। chandigarh के मुख्य वास्तुकार कौन है? फ्रांसीसी वास्तुकार ली कार्बूजियर। ठीक है, तो जो मैंने अभी आपको बताया कि नेहरू ने, नेहरू के ये सपनों का शहर था और इसके जो वास्तुकार हैं वो कौन है? ली कार्बूजियर। ठीक है, तो ये योजनाबद्ध तरीके से और वास्तु के तरीके से बनाया गया भारत का पहला योजनाबद्ध शहर है। chandigarh की भौगोलिक स्थिति हम देख लेते हैं। यह हरियाणा की उत्तर दिशा में स्थित है, तो आपको पता ही होगा। इसके अलावा शिवालिक के भौतिक प्रदेश में स्थित है ना, तो शिवालिक भी, भी हरियाणा के उत्तर दिशा में स्थित है, वहीं पर chandigarh भी है, तो शिवालिक क्षेत्र में ये आता है। इतिहास की बात करें तो स्वतंत्रता प्राप्ति के पहले पंजाब की राजधानी क्या थी? लाहौर थी, आपको पता ही होगा, है ना, क्योंकि भारत और पाकिस्तान एक थे, है ना, और कुछ पार्ट पंजाब का पाकिस्तान के पास चला गया, तो इसकी राजधानी लाहौर होती थी। सन उन्नीस सौ सैंतालीस में देश के विभाजन के बाद शिमला को सन 1948 में पंजाब की अस्थायी राजधानी बनाया गया। ठीक है, तो शिमला राजधानी कब से कब तक थी? 1948 से उन्नीस सौ तिरपन तक। इसके बाद पंडित नेहरू ने उन्नीस सौ उनचास में chandigarh की स्थापना की जिम्मेदारी यूएसए के अल्बर्ट मेयर को सौंपी। ठीक है, जैसा कि मैंने आपको बताया था। इसके बाद किसी कारणवश वो वापस अमेरिका चले गए और बाद में इसके बाद इसकी जो पूरी जिम्मेदारी वो फ्रांस के एक वास्तुकार थे ली कार्बूजियर, तो इनको ये प्रोजेक्ट सौंपा। फिर जब ये इसका शहर पूरी तरह से बनकर के तैयार हुआ तो इसका उद्घाटन का किसके द्वारा किया गया? राजेंद्र प्रसाद, जो उस टाइम, उस टाइम पे हमारे राष्ट्रपति थे, उन्नीस सौ तिरपन में इसका उद्घाटन किया गया। पंजाब राज्य की राजधानी chandigarh है, है ना, आपको पता ही होगा। पंजाब राज्य की राजधानी chandigarh उन्नीस सौ तिरपन से उन्नीस सौ छियासठ के बीच रही थी, है ना, तो ये पॉइंट भी आपको याद रखना है।
उन्नीस सौ छियासठ हरियाणा के गठन के समय इससे केंद्र शासित प्रदेश यूनियन टेरिटरी बनाया गया और संयुक्त रूप से पंजाब और हरियाणा की राजधानी भी बनाया गया। ठीक है, तो जब उन्नीस सौ छियासठ में हरियाणा का गठन हुआ एक नवंबर उन्नीस सौ छियासठ को, तो उसी समय chandigarh को यूनियन टेरिटरी घोषित किया गया और संयुक्त रूप से पंजाब और हरियाणा की कैपिटल भी घोषित किया गया। अब हम थोड़ा यहाँ की राजनीति समझ लेते हैं chandigarh की। तो उन्नीस सौ छियासठ से उन्नीस सौ चौरासी तक यहाँ पर जो हेड होता था वो चीफ कमिश्नर होता था। ठीक है, तो प्रथम कौन थे? मोहित सिंह रंधावा और अंतिम कौन थे? कृष्णा बनर्जी। ठीक है, और उन्नीस सौ चौरासी से वर्तमान तक यहाँ पर क्या होता है? प्रशासक होता है जो कि उपराज्यपाल होता है। पंजाब का राज्यपाल ही chandigarh का प्रशासक होता है। तो ये पॉइंट आपको याद रखना है, है ना। लोकसभा सीट कितनी है? तो एक लोकसभा सीट है वर्तमान में यहाँ से सांसद कौन है? किरण खेर जी। पर्यटन स्थल की बात कर लें तो सुखना झील है, है ना, इसका निर्माण उन्नीस सौ अंठावन में हुआ था, ये आप देख सकते हैं। थोड़ा सा इसके बारे में डिस्कस कर लेते हैं। शिवालिक की तलहटी में स्थित है, ली कार्बूजियर ने इसका निर्माण करवाया था। इसके अलावा ये मानव निर्मित एक झील है, है ना, मानव के द्वारा निर्मित झील है। पंजाब हरियाणा हाईकोर्ट ने इसे जीवित व्यक्ति का दर्जा दिया है। तो ये सारी पॉइंट आपको याद रखना है। सुखना झील काफी इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में क्वेश्चन भी पूछे जाते हैं। चलिए अब रॉक गार्डन की बात कर लेते हैं। इसकी स्थापना उन्नीस सौ सत्तावन में हुई थी, नेकचंद्र के द्वारा इसका निर्माण करवाया गया था। उन्नीस सौ छिहत्तर में जनता के लिए इसे खोल दिया गया था। ठीक है, इसके अलावा हम बात करते हैं रोज गार्डन की। तो इसकी स्थापना उन्नीस सौ सड़सठ में हुई थी, इसे जाकिर हुसैन गार्डन भी कहा जाता है। तो ये पॉइंट भी आपको याद रखना है, जाकिर हुसैन गार्डन किसे कहा जाता है? रोज गार्डन को कहा जाता है। अब हम chandigarh के प्रसिद्ध व्यक्तियों की बात कर लेते हैं। मिल्खा सिंह का संबंध chandigarh से है ना। इसके अलावा कपिल देव का संबंध भी chandigarh से है, युवराज सिंह का संबंध chandigarh से है, सचिन बंसल और बिन्नी बंसल जिन्होंने फ्लिपकार्ट की स्थापना की थी, तो इनका संबंध भी chandigarh से है। आयुष्मान खुराना, इनका संबंध भी chandigarh से है, और यामी गौतम जो कि एक्ट्रेस हैं, तो इनका संबंध भी chandigarh से है। चलिए अब हम महत्वपूर्ण एमसीक्यूज क्वेश्चन को यहाँ पर डिस्कस कर लेते हैं। निम्न में से किसने पंजाब विभाजन का विरोध किया था? ठीक है, तो हिंदू महासभा ने भी किया था, आर्य समाज ने भी किया था और जनसंघ पार्टी ने भी किया था। तो उपरोक्त सभी इसका आंसर हो जाएगा, है ना। उन्नीस सौ सैंतालीस में भारत के स्वतंत्र होने के पश्चात हरियाणा किस भारतीय प्रांत का भाग था? ठीक है, तो उन्नीस सौ सैंतालीस में तो उन्नीस सौ सैंतालीस में स्वतंत्र होने से पूर्व ये पंजाब का भाग था, है ना। हरियाणा में सच्चर फार्मूला कब लागू हुआ? तो एक अक्टूबर उन्नीस सौ उनचास को जो तत्कालीन मुख्यमंत्री थे तो उन्होंने ही ये सच्चर फार्मूला दिया था, तो उन्हीं के नाम पर सच्चर फार्मूला लागू किया गया था। chandigarh में लोकसभा सीटें कितनी है? तो एक है वर्तमान में किरण खेर यहाँ से लोकसभा सांसद हैं। सुखना झील का निर्माण किसने किया था? तो ली कार्बोजियर ने, जो कि फ्रांस से, फ्रांस के थे, तो इन्होंने सुखना झील का निर्माण करवाया था। रोज गार्डन को और किस नाम से जाना जाता है? तो जाकिर हुसैन गार्डन के नाम से भी जाना जाता है। हरियाणा को पूर्ण राज्य का दर्जा कब प्राप्त हुआ? तो हरियाणा को पूर्ण राज्य का दर्जा एक नवंबर उन्नीस सौ छियासठ को हुआ है ना। एक नवंबर उन्नीस सौ छियासठ को इसका गठन किया गया था, सत्रहवां राज्य ये बना था। सर्वप्रथम पंजाब से पृथक कर हरियाणा राज्य के गठन की मांग किसके द्वारा की गई? तो इसका आंसर होगा डी, पीरजादा मोहम्मद हुसैन, है ना। इसके बारे में मैंने आपको बताया था कि मुस्लिम लीग की बैठक हुई थी, उसमें एक सदस्य थे पीरजादा मोहम्मद हुसैन, ठीक है। तो उन्नीस सौ पच्चीस में इन्होंने ये मांग की थी। ली कार्बूजियर का संबंध कहाँ से? तो ली कार्बूजियर का संबंध फ्रांस से है, ये भी मैंने आपको बताया था, है ना, फ्रांस से थे ली कार्बूजियर।
हरियाणा शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग किस प्राचीन ग्रंथ में किया गया है? तो ये ठीक है, तो ऋग्वेद में सबसे पहले हरियाणा का प्रयोग किया गया था। तो ऋग्वेद में हरियाणा का सर्वप्रथम प्रयोग किया गया था। स्वतंत्रता के पश्चात सर्वप्रथम पृथक हरियाणा राज्य की आधिकारिक मांग किसने उठाई थी? तो इसका आंसर हो जाएगा तारा सिंह। ये भी मैंने आपको बताया था, सिख राज्य की, स्वतंत्र सिख राज्य की स्थापना की बात कही थी किसने? तारा सिंह ने। इनमें से किसका संबंध chandigarh से है? तो chandigarh की बात करें तो इनका संबंध मिल्खा सिंह का भी है, युवराज सिंह का भी है, आयुष्मान खुराना का भी। तो इसका आंसर हो जाएगा उपरोक्त सभी। जब हरियाणा राज्य का पहली बार गठन हुआ तब कितने जिले थे? तो हरियाणा राज्य के गठन के समय यहाँ पर सात जिले थे। हरियाणा दिवस कब मनाया जाता है? तो एक नवंबर को इसका गठन हुआ था, तो एक नवंबर को इसका हरियाणा दिवस मनाया जाता है। हरियाणा के प्रथम राज्यपाल कौन बनाए गए थे? तो हरियाणा के जो प्रथम राज्यपाल थे वो कौन थे? ए धर्मवीर भारती यहाँ के प्रथम राज्यपाल थे। हरियाणा राज्य का निर्माण खालिस्तान के आधार पर पंजाब से किया गया था। तो भाषा के आधार पर किया था ना, जो हरियाणा का क्षेत्र था वो हिंदी भाषी था, इसलिए इसका गठन किया गया। भारत सरकार ने 23 अप्रैल उन्नीस को खालिस्तान की अध्यक्षता में पंजाब के विभाजन और नए राज्य हरियाणा की सीमाएं निर्धारित करने हेतु आयोग बनाया। तो इसका आंसर हो जाएगा जेटी शाह आयोग। जेटी शाह आयोग बना, बना था, तो ए आंसर इसका सही हो जाएगा। 1965 में किसने पंजाबी सूबे की स्थापना हेतु मरण व्रत की घोषणा की थी? तो इसका आंसर हो जाएगा फतेह, फतेह सिंह, सरदार फतेह सिंह, है ना, ए आंसर हो जाएगा इसका सही। chandigarh को पंजाब की राजधानी कब घोषित किया गया? तो इसका आंसर हो जाएगा, है ना, chandigarh पंजाब की राजधानी कब से कब तक था? तो इसका आंसर हो जाएगा 1948 से उन्नीस सौ तिरपन तक chandigarh पंजाब की राजधानी थी। ट्राई सिटी में शामिल शहरों में कौन सा शहर शामिल नहीं है? तो इसका आंसर हो जाएगा डी करनाल। पंचकुला है, मोहाली है और chandigarh, करनाल नहीं है। chandigarh भौगोलिक रूप से किसका भाग है? तो भौगोलिक रूप से शिवालिक क्षेत्र का भाग है chandigarh. हरियाणा के पास पंजाब का कितने प्रतिशत हिस्सा आया था? तो पैंतीस दशमलव एक आठ प्रतिशत हिस्सा आया था, है ना। मैंने बताया था कि जब हरियाणा का गठन हुआ था तो पंजाब का इसके पास पैंतीस दशमलव एक आठ प्रतिशत हिस्सा आया था और पंजाब के पास कितना गया था? चौंसठ दशमलव आठ चार प्रतिशत। देशबंधु गुप्ता ने हरियाणा को अलग राज्य बनाने की बात कब की थी? तो इसका आंसर हो जाएगा 1932 में, है ना। राष्ट्रवादी नेता थे देशबंधु गुप्ता, तो उन्होंने 1932 में हरियाणा को अलग करने की बात की थी। अंग्रेजों को हरियाणा मराठों से कब प्राप्त हुआ, है ना? तो इसका भी आंसर, इसका आंसर हो जाएगा 1803, ठीक है। 1803 में सुरजी अंजन की संधि के द्वारा अंग्रेजों को जो हरियाणा का क्षेत्र था वो मराठों से प्राप्त हुआ था। तो ये थे हमारे 24 महत्वपूर्ण एमसीक्यूज क्वेश्चन।
यदि दोस्तों आपको आज का वीडियो लेक्चर पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, इसके अलावा अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर करें। मिलते हैं अगले बेहतर लेक्चर में, तब तक अपना ख्याल रखें और पढ़ते रहें। धन्यवाद।